जैपुर से बड़ी कबर सचिन पाइलेट का गैलोफ पर बड़ा प्रहार तेक्टे को मिला मुख्यमंत्री जी की नेता सूनिया नहीं वसुंद्रा है ये कहना है सचिन पाइलेट का सूनिया जी की बही सती की गई मुझे गदार का आगया बीजेपी नेताओ का गुरगान हो रहा है यह कहना है सचन पाइलट का आपसे कुछ देर पहले सचन पाइलट प्रेस कॉन्फररंस करने आए और आप समझे टाइमिंग आप देगे एक तरफ राजस्तान में विदानसवा चुनाव उससे पहले राउल गांधी अपसे कुछ दे पहले ही राजस्थान पहुचे कल प्रधान मंत्री पहुचे उससे पहले राउल गांधी पहुच गए और ऐसे में जब प्रेस कॉन्फेंस शुरू हुई सचिन पाइलिट की तरफ से उसमें सीधे सीधे आरोफ लगाया गया उन्होंने पुरानी बातों का भी जिक्र किया जब अशोगेलो द्वारा उन्हें निकम्मा तक के दिया गया था क्या कुछ का सचिन पाइलिट ने सुनिये अपर में हुआ और उस भाषन को सुनने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि समाने मुखमंद्री जी की नेता आधर्णिये शिर्मती सोने गांदी जी नहीं है बलकि उनकी नेता वसुन्द्रा राजे सिंध्या जी है लेकिन कमिटे का गठन हुआ और उसके बाद से हम सबने चाहे वो राजसाब के चुनाव हो चाहे विधान समा में मद्दान हो पार्टी का प्रचार हो कॉंग्रेस को मजबूत और ताकतर बनाने के लिए हम सभी साथियों ने जी जान से कोशिश की और मेहनत की और धाई साल का जो कारेका निकला वो इस बात का प्रतीक है अनुशासन तोड़ने का काम कभी भी किसी ने नहीं किया